इस question बेटा 1.6 यानि यह question नमबर है NCRT का ठीक है इस question में हम देखते हैं क्या बोल रहा है 4.4 पॉइंट चार्ज Q1, sorry QA, QB, QC, QD इन सब की value दे रखा है 2 microgram QA जो है 2 microgram QB जो है minus 5 microgram फिर QC जो है minus 2 microgram और QD जो है minus 5 microgram ठीक है R located at the corner of square यानि एक square ले लो एक square ले लो और सब का side कितना होगा जैसे हम कहीं से भी इसकी numbering कर सकते हैं यहां सकर लो A B C D ठीक है तो इनके पास जो charge corner पे है इसको QA मान लो इसको QB मान लो इसको QC मान लो इसको QD मान लो तो QA की value कितनी है 2 2 microgram ठीक है कितना 2 microgram है और B QB की value minus 5 microgram QC की value कितना बटा 2 microgram QD की value minus 5 microgram ठीक है यानि यह अपने पास दे रखा है तो बोल रहा है कि located at the corner of square ABC और side कितना दिया है सबका सबका side दिया है AB हो जाया BC हो जाया CD है सबका 10 cm दे रखा है यहां से यहां तक का और यहां से यहां यह सब का ठीक है What is the force on on a charge 1 microgram placed at the center यानि यहां कहीं बीच में रखा गया रहेगा यहां एक microgram है इस center पे एक microgram है उसको बता रहा है कि कितना होगा आगे चलते हैं तो अपने पास बेटा क्या होगा पहले given लिख लेते हैं given में क्या देखेंगे AB equals to BC equals to CD equals to DA equals to कितना होगा बेटा 10 cm दूसरी चीज़ अगर diagonal अगर हम देखना चाहें इन लोग का ऐसे निकाल के ठीक है 10 10 तो पाइथा गोरस से निकल के कितना आएगा 10 root 2 आएगा ठीक है 10 root 2 निकल के आएगा diagonal diagonal क्या होगा AC हो सकता है एक तो AC हो सकता है एक BD हो सकता है दो diagonals है AC equals to BD equals to यानि बेटा यहां हम देखेंगे अगर इसको solve किया जाए hypotenuse जो होता है H square तो यानि यहां हम AC और BD की value जब निकालेंगे तो हम क्या देखेंगे H square equals to 10 का square plus 10 का square 10 का square क्या होगा 100 और यह क्या होगा 100 यानि 200 तो जब 200 का root निकालोगे बेटा 200 का जब root निकालेंगे यानि H square होगा न तो H square इदार आ जाएगा H की value 200 का root ठीक है तो यानि हम यहां क्या देखेंगे 100 का root यानि 2 into 10 into 10 होगा तो 10 यह दोनों क्या हो जाएगे निकाल जाएगे बाहर और बचेगा root 2 तो यानि हम क्या करेंगे यहां हम करेंगे यह अपनी value निकल क्या आ गई तो इसके जाएगे हम क्या रिख देंगे 10 root 2 ठीक है तो आगे हम देखेंगे अब इसके बाद OA या AO equals to OC equals to DO equals to OB ठीक है यहां सपूरा इन सब की दूरी बता रहा है ठीक है तो इन सब की जो दूरी है वो कितना है 5 root 2 ठीक है उसका half हो जाएगा तो हम क्या देखेंगे जो charge सब पे होगा वो क्या होगा वो 0 होगा ठीक है क्योंकि सब का magnitude सब का magnitude क्या है सेम है अब यहां देखोगे तो जब charge जो है सेम है सेम साइन के है ठीक है यानि उसका magnitude और साइन सेम है तो दोनो अगर यहां देखेंगे दोनो repulsive लगेंगे यहां जो है दोनो attractive लगेंगे तो इन सब में क्या होगा वेटा इन सब में force जो होगा 0 हो जाएगा तो इसे साब का ऐसे हम इसको करते है force between force between A and O A और O के बीच में A और O के बीच में जो लगने वाला force है वो क्या है is equal magnitude equal magnitude but opposite in direction but opposite in direction ठीक है जिसके वैसे क्या होगा to F जिसके बीच क्या होगा at center center पर जो लगेगा वो क्या लगेगा force at center equals to zero तो इसके उपर जो charge यहां रखा जाएगा वन माइक्रो कूलाम पे वो क्या होगा जीरो होगा ठीक है अब इस वीडियो में हम देखते हैं यानि इस question में देखते हैं जो की 1.8 है ठीक है 1.8 है तो इसमें क्या करा है two charges QA and QB दोनों अलग-अलग opposite charge है वो magnitude same है ठीक है are located at the 20 cm apart in vacuum इनके बीच में vacuum है यानि वही है K की value क्या होगा 9 into 10 to the power 9 होगा ठीक है पहला बोरा what is the electric field at the midpoint at the midpoint of the line AB joint two charges ठीक है तो आनि हम देखेंगे दो charge है उनके बीच में ठीक है अपने पास दो charge है एक है positive एक है positive एक है negative एक को मान लो A एक को मान लो B एक को A और एक को B मान लिया गया और इनके बीच का क्या distance है वो है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड का जो formula होता है जैसे मान लो given पहले क्या क्या लिख लो given क्या दिया है पहला है A B distance जो है बेटा और इनके बीच में इसको मान लो ओ ठीक है A B के value 20 cm है और इसके बीच में यहाँ इलेक्ट्रिक फिल्ड की value बताना है ठीक है यहाँ इलेक्ट्रिक फिल्ड की value बताना है तो यहाँ 20 cm हो गया तो O A therefore O A equals to O B equals to कितना हो जाग बेटा 10 cm ठीक है तो हम इसमें देखेंगे even की value even की value यानि इस पे plus वाले के वैसे even की value क्या निकल कहाएगी k q upon r का square होता है r का square यानि यह यह r हो गया ठीक है यह r हो गया तो यानि हम क्या देखेंगे k q upon r का square तो इसकी value रख दो ठीक है इसकी value रख दो कितना निकल कहाएगा 9 into 10 to the power minus 9 रहेगा ठीक है 9 into 10 to the power 9 into q की value क्या है 3 into 10 to the power 3 into 10 to the power minus 6 upon r की value क्या होगी 10 into 10 to the power centimeter में इसको meter में convert करेंगे centimeter को meter में convert करेंगे into 10 to the power minus 2 का square रहेगा ठीक है ये newton पर कुलाम अभी निकल के आया है अभी electric field की value e1 अभी इसको हम आगे चलके इसको relate करें ठीक है तो e2 की value जो निकल के आई बेटा e2 की value फिर वही formula लगेगा के यहाँ q1 इसको माल ले ना इसको q2 माल ले ना कोई दिखके ताकि confusion ना हो तो फिर यहाँ क्या करेंगा r का square फिर वही रखेंगे यहाँ formula 9 into 10 to the power 9 into minus 3 हो जाएगा तो हम क्या देखेंगे bracket में कर दो minus 3 into 10 to the power minus 6 upon यही रख दो पूरा और यह minus निकल के इदर total हो जाएगा ठीक है और यह तो common हो जाएगा तो हम क्या करेंगे 10 into 10 to the power minus 2 की power 2 हो जाएगा ठीक है इस चीज़ को ऐसे समझते है फिर इसके बाद आगे चल के आते हैं total electric field का formula होता है e equals to e1 plus e2 ठीक है तो e1 की value क्या निकल के आएगा थी यह ठीक है 9 into 10 to the power 9 fine अच्छा दोनों में देखो मिटा यह बाद common हो रहा है तो हम क्या करेंगे बाहर लेकर चलेंगे ठीक है दोनों में क्या हो रहा है common हो रहा है vector form की बात नहीं किया है direction बात नहीं किया है तो इसके विएस हम यहां क्या देख सकते हैं कि यह जो value होगी इसको भी हम mod में रख देंगे ठीक है mod में यह जो minus है यह क्या हो जाएगा यह भी plus हो जाएगा तो इन दोनों का square कर दो कोई एक value लेका यान दोनों का value क्या हो जाएगा same हो जाएगा mod का मतलब क्या जाता है minus plus minus हो जाता है उसमें कोई दिक्कर नहीं है तो यान हम क्या कर देंगे into 3 into 10 to the power minus 6 upon 10 into 10 to the power minus 2 की power 2 ठीक है और इन दोनों का क्या होगा 2 से multiply इसका दो गुना हो जाएगा ठीक है आगे चलके हम देखते है तो इसको सब cancel out करने पे आपको क्या मिलेगा final answer मिलेगा 5.4 into 10 to the power 6 ठीक है into 10 to the power 6 न्यूटन पर कुलाम अगर आप इसको solve पर होगे तो आपको ऐसे ही मिलेगा ठीक है और जो direction होगा along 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 हमेशा हमको पता है किधर direction में होता है किधर direction में होता है O से B की तरफ O से B की तरफ होगा यानि positive से negative तरफ अपना हमेशा होता है ठीक है इधर repulsive इधर attractive यानि O B along O B तो फिर यानि हम क्या देखेंगे दूसरा बात इसमें जो कहा था इसमें जो दूसरी बात बोला था दूसरी बात अपना यह है क्या कह रहा है अब a negative test charge कौन सा है negative test charge of magnitude this placed at the at this point इसी point पर रखा जाए what is the force experience by the test charge ठीक है यह पहला था अब second वाला क्या कह रहा है second वाले में अगर इन दोनों बीच में यहां कहीं अगर एक test charge रख दिया जा तो क्या feel करेगा कौन कितना force experience करेगा तो force जो experience होगा बेटा f equals to formula होता है charge into electric field ठीक है तो charge की value रख दो कितना है charge की value यहां उपर दिया 1.5 into 10 to the power minus 9 होता है into 5.4 into 10 to the power 10 to the power 6 10 to the power 6 तो इन दोनों जब देखोगे ठीक है इन दोनों को multiply करके जब यहां हम cut करेंगे तो इसका तुमानों कितना आ जाएगा 10 to the power minus 3 आ जाएगा ठीक है अगर इसका multiply कर दोगे तो कितना आ जाएगा 8.1 ठीक है तो यह जो है force की value जो वो discharge यहां पर experience करेगा ठीक है बेटा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में ठीक यू टेक केर बाबाई